Subscribe to Arif Danish for Islamic videos.
अस्सलाम वालेकुम। क्या हुआ भाई, क्यों उदास है? कुछ नहीं यार, वही रोज़ का मसला। फिर से घर पे कुछ हुआ है क्या? यार मैं घर वालों से इजाज़त मांगा घूमने के लिए, क्योंकि सारे दोस्त मेरे जो है ना वो घूमने जा रहे हैं कॉलेज से। मैंने भी मांगा इजाज़त तो उन्होंने मना कर दिया। मैं उनसे कभी भी किसी चीज़ का इजाज़त मांगूं तो वो मना कर देते हैं। ये तो सारे पेरेंट्स का हाल है यार। खुद तो ऐसे जीते हैं, कहीं भी चले जाएंगे, लेकिन बच्चों को कहीं नहीं जाने देते हैं, पाबंदी लगाए पड़े हैं। वैसे कहाँ जा रहा था? छोड़ यार, अब जाना ही नहीं है तो क्या बताऊँ तुझे। अस्सलाम वालेकुम भाई लोग, कैसे हैं आप लोग? वालेकुम अस्सलाम। आ गया भाषण देने। क्यों दानिश भाई, आप क्यों उदास हो? यार कितनी बार तुझे कहा है मुझे दानिश दानिश ना बुलाया कर, ये नाम पसंद नहीं है मुझे, डैन बुलाया कर। क्या हो गया भाई, इतने गुस्से में क्यों हो? अरे भाई के ट्रिप का प्लान था, घर वालों ने कैंसिल कर दिया, इसलिए घर वालों पे गुस्सा है। इसमें गुस्सा क्यों होना भाई, मना किया होगा तो तेरी भलाई सोच के ही मना किया होगा, और नहीं तो उनकी कोई मजबूरी होगी। इसमें क्या अच्छाई दिख गया तुझे मेरे ट्रिप पे नहीं जाने से? वो बस खर्चा करना नहीं चाहते हैं इसलिए मना कर रहे हैं जाने से। बस मेरे हाथ में पैसा आ जाए, मैं सबको छोड़ के चला जाऊंगा। भाई तू जब बच्चा था तब तू दौड़ के आग के तरफ जाता था या फिर किसी जानवर के तरफ, तो तेरे पेरेंट्स तुझे रोकते थे? ज़रूर रोकते होंगे, तब भी तुझे बुरा लगता होगा। जब बच्चे गली में क्रिकेट खेल रहे हैं या फिर कुछ भी खेल रहे हैं, तब तू उनके साथ खेलने जाता था, तब भी तुझे उनके साथ खेलने से रोका जाता था, नहीं जाने दिया जाता था, तब भी तुझे बुरा लगता था कि सब खेल रहे हैं, मुझे खेलने नहीं दिया जा रहा है। लेकिन आज तुझे एहसास होता होगा कि अगर वो आग के तरफ या फिर जानवर के तरफ जाने से ना रोकते होते तो तू आज ना होता। अगर गली में बच्चों के साथ खेलने से ना रोके होते तो तू आज इतने अच्छे कॉलेज में नहीं पढ़ रहा होता। वैसे ही तुझे बाद में एहसास होगा कि इसमें भी तेरी क्या अच्छाई थी। एक बात याद रखना भाई, वालिदैन का फैसला वक्ती तौर पे गलत नज़र आ सकता है, लेकिन उनका इंटेंशन कभी गलत नहीं होता है। तू तो कहेगा ही तेरे घर वाले तेरी हर बात मान लेते हैं, फिर तू क्यों नहीं कहेगा? देख भाई, मैं ऐसा इसलिए नहीं कह रहा कि मेरे घर वाले बहुत अच्छे हैं। अल्लाह का शुक्र है कि मेरे घर वाले बहुत अच्छे हैं और दीन का अहकाम सिखाया है। और दीन कहता है कि Maa Baap को उफ तक ना कहो और Maa Baap को प्यार से देखना भी सवाब है। कुरान कई जगह पे इसका जिक्र करता है कि अपने वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करो, और हदीस में भी है कि वालिदैन कितना भी जुल्म करे तुम उफ तक ना कहो।
तू बता, कभी उनके साथ बैठा है, उनसे बात करता है? वो उदास हो तो क्या उन्हें हंसाने की कोशिश करता है? यहाँ तो बहुत जोक्स मारता है। वो क्या बैंक है जो सिर्फ पैसे के लिए बात करता है? और तू कहता है कि वो तुझ पे खर्चा करना नहीं चाहते हैं। उन्होंने तुझ पे अपनी पूरी जवानी कुर्बान कर दी, अपनी ख्वाहिशात को कुर्बान कर दिया तेरे लिए। अब क्या चाहिए तुझे? अपना मोबाइल दिखा तो कितने का है? तीस हजार। और तेरे पापा का मोबाइल कितने का है? ये तूने जो जूता पहना है वो कितने का है? पंद्रह सौ। और तेरे पापा का कितने का है? तू खुद समझ गया होगा कि वो कितना खर्चा करना चाहते हैं तुझ पे। और सही बात की ना जाने देने की, वो उनकी मोहब्बत है। जहाँ मोहब्बत होती है वहाँ फ़िक्र होती है, और जहाँ फ़िक्र होती है वहाँ डर होती है। वो डरते हैं कि मेरा बच्चा इतना दूर चला जाएगा तो उसे कुछ हो ना जाए, वो कोई मुश्किल में ना पड़ जाए, इसलिए नहीं कि तुझ पे खर्चा करने से डरते हैं। जो इतना लाखों लगा चुके हैं तुझ पे, उनके लिए एक दो हज़ार कुछ नहीं। अगर तुझे परमिशन ही चाहिए तो जा, अच्छे से उन्हें समझा और प्यार से बात करके मना। अगर फिर भी नहीं मानते हैं तो फिर तू मान जा। ऐसे दोस्तों में बैठकर उनकी शिकायत ना कर और उनकी गीबत ना कर, इससे अल्लाह भी नाराज़ होगा तुझसे और तेरे पेरेंट्स को भी बुरा लगेगा। अभी तू यहाँ बैठ के उनकी शिकायत कर रहा है और इस वक्त तेरे पापा तेरे लिए मेहनत कर रहे होंगे, तेरे फ्यूचर के लिए मेहनत कर रहे हैं कि मेरा बेटे का कॉलेज का फ़ी हो जाएगा, मैं उसके फीस भर दूंगा, तेरे फ्यूचर के अच्छे भविष्य के लिए वो मेहनत कर रहे हैं। और तेरे अम्मी इस वक्त तेरे लिए खाना बना रही होंगी कि मेरा बेटा आएगा तो अच्छा खाना खाएगा। याद रखना, जिससे वालिदैन नाराज हो गया उससे अल्लाह भी राज़ी नहीं होता। तुझे वालिदैन का हर एक हुक्म को मानना होगा जो शरीयत के दायरे में हो। तुझे क्या हुआ, तू क्या सोच रहा है? है कुछ मसला यार, अगली वीडियो में बताऊंगा। चलो फिर घर चलते हैं, देर हो गया है, कहीं घर वाले परेशान ना हो जाए।